Hello everyone, welcome back to my channel princess with lifestyle. So guys, आज की वीडियो जो है वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, because मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप लिपस्टिक को किस तरीके से अप्लाई करें जिससे लिपस्टिक आसानी से लग जाए और लॉन्ग टाइम तक लिप्स पर स्टे करे। सो गाइज़, यहाँ पर मैं कुछ स्टेप्स को फॉलो करूँगी। तो सबसे पहले मैं अपने लिप्स को करूँगी मॉइस्चराइज़। तो मैं यहाँ पर पॉन्ड्स का मॉइस्चराइज़र ले रही हूँ अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ करने के लिए। तो आपके पास कोई भी मॉइस्चराइज़र हो तो आप वो अप्लाई कर सकते हैं अपने लिप्स पर। तो इससे एक अच्छा सा बेस क्रिएट होगा और लिप्स पर लिपस्टिक लगाने के बाद वो पैची पैची सी नहीं लगेगी। तो लिप्स को मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़रूरी है। सो गाइस, इसी तरीके से मैं अपनी फिंगर की हेल्प से अपने होठों को मॉइस्चराइज़ कर लूँगी। और अब मैं नेक्स्ट जो है वो अप्लाई करूँगी। आप कोई भी फाउंडेशन अप्लाई कर सकते हैं। तो मेरे पास ये स्टिक है, तो मैं यही फाउंडेशन स्टिक थोड़ी सी अपनी फिंगर पर लगाकर और अप्लाई करूँगी अपने लिप्स पर। तो ये एक अच्छा सा बेस देगी हमारे लिप्स पर और लिपस्टिक जो है वो काफ़ी लॉन्ग टाइम स्टे करेगी। तो ये कुछ स्टेप हैं गाइस, और आप इसे फॉलो कर सकते हैं अपनी लिपस्टिक को परफेक्ट और लॉन्ग टाइम स्टे रखने के लिए। तो यहाँ पर देखिए, मैं इस तरीके से फाउंडेशन को अपने लिप्स पर अप्लाई कर लूँगी। सो गाइज़, अब नेक्स्ट हमें चाहिए एक लिप लाइनर। तो ये देखिए, मैंने ये लिप लाइनर ले लिया है और ये लिप लाइनर का जो शेड है वो ब्राउनी शेड है। सो मैं इस तरीके से अपने लिप्स के अराउंड आउटलाइनिंग कर लूँगी। सो गाइज़, ये आउटलाइनिंग जो करना ये मेन है, इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि लिपस्टिक जो है वो इसके अंदर ही आपको अप्लाई करनी है। तो जिन लोगों को लिपस्टिक नहीं लगाना आता या फिर वो पहली बार लगा रहे हैं ब्रश वाली लिपस्टिक, सो उनके लिए काफ़ी आसान फार्मूला ये है कि आप कोई भी लिपस्टिक को अप्लाई करने से पहले आउटलाइनिंग ज़रूर करें। और जो आपकी आउटलाइनिंग यानी लिप लाइनर है उसका जो शेड है वो लिपस्टिक से थोड़ा सा डार्क होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए, मैंने आउटलाइनिंग कर ली है बहुत ही केयरफुल तरीके से। सो गाइज़, अब नेक्स्ट है लिपस्टिक अप्लाई करना। तो ये लिपस्टिक है और इसका जो शेड है वो है बेबी पिंक शेड है इसका। तो अब मैं ये लिपस्टिक को अप्लाई कर लूँगी अपने लिप्स पर। सो काफ़ी केयरफुली लगाना है इसे। तो इस तरीके से देखिए। सो ये ब्रश वाली लिपस्टिक है और ब्रश वाली लिपस्टिक जो है वो अप्लाई करना थोड़ा सा हार्ड होता है। सो अगर आप आउटलाइनिंग कर लेते हैं तो इससे आपको अप्लाई करना काफ़ी आसान हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए, मैं इस तरीके से लिपस्टिक को अप्लाई कर लूँगी।
सो गाइज़, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो लिपस्टिक है वो थोड़ा सा डिफरेंट यूनिक तरीके से अप्लाई करी है। तो अगर आप चाहते हैं तो आप लिपस्टिक के मैचिंग का भी लिप लाइनर ले सकते हैं। सो मैंने यहाँ पे ये थोड़ा सा डिफरेंट लुक क्रिएट किया है। सो I hope guys आपको मेरा आज का वीडियो थोड़ा सा हेल्पफुल लगा होगा, और अगर आपको मेरा आज का वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा है और पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। और अगर मेरे चैनल पर न्यू हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, bye bye and take care.